1792 में जैकोबिन क्लब और इसके मेंबर्स ने बहुत सारे लोगों को फ्रांस में एकत्रित किया, एकजुट किया और फ्रांस में जो फूड सप्लाई शॉर्टेज थी उस सप्लाई के अगेंस्ट लोगों का गुस्सा बहुत ज़्यादा राजा के ऊपर बढ़ गया और इन लोगों के साथ मिलकर राजा के गार्ड्स को जो है बंदी बना लिया गया। राजा के जो राजभवन थे उसे चारों तरफ से जो है जैकोबिन क्लब के मेंबर्स के द्वारा घेर लिया गया और राजा को यह मजबूर किया गया कि वो अपने पद से खुद जो है वो त्याग पत्र दे और फ्रांस को जो है एक इंडिपेंडेंट नेशन जो है वो अनाउंस करे। और इसी सिलसिले में 21 सितंबर 1792 को जो है वो फ्रांस में monarchy पूरी तरह से समाप्त कर दी जाती है और फ्रांस को एक न्यू republic नेशंस के तौर पर रिप्रेजेंट कर दिया जाता है। इसके बाद Louis XVI जो फ्रांस का राजा था, उस राजा के ऊपर जो है मुकदमा चलाया जाता है और पाया जाता है कि राजा ने बहुत सारी गड़बड़ी की है और कोर्ट के द्वारा Louis XVI को जो है गिलोटिन करने का जो है वो फरमान सुनाया जाता है। और 21 जनवरी 1793 को Louis XVI को गिलोटिन कर दिया जाता है और कुछ समय के बाद उसकी पत्नी वाइफ मैरी एंटोनी उसे भी जो है वो गिलोटिन कर दिया जाता है। गिलोटिन एक तरह का डिवाइस होता है जो लोगों को उस समय सज़ा देने के लिए इस्तेमाल होता था। इस पे बड़ी सी जो है वो लोहे की मशीन लगी होती थी और इंसान की गर्दन को यहाँ पे रखकर इस मशीन को छोड़ दिया जाता था और ऊपर से लोहे की आरी बनी होने के कारण जब वो तेज़ी से नीचे गिरती थी तो इंसान के गर्दन को जो उसके शरीर से अलग कर देती थी। इस डिवाइस को गिलोटिन बोला जाता है। नेक्स्ट इसके बाद दिया हुआ है the reign of terror. The reign of terror कहने का मतलब आतंक का युग, आतंक का काल। Louis XVI की मृत्यु के बाद जैकोबिन क्लब्स का कंट्रोल जो है वो आ गया और जैकोबिन क्लब्स का हेड जो था मैक्सिमिलियन रॉबेस्पियरी, इसी के शासन को जो है वो फ्रांस में द रीजन ऑफ टेरर के नाम से जाना गया। सामान्यतः अगर ईयर की बात की जाए तो 1793 से लेकर 1794 के समय को जो है वो रीजन ऑफ टेरर बोला गया। मैक्सिमिलियन रॉबेस्पियरी ने कुछ ऐसे रूल्स और रेगुलेशंस जो है वो बनाए और पनिशमेंट देने का तरीका ढूंढा, जिससे कुछ लोग नाराज़ थे। मैक्सिमिलियन रॉबेस्पियर के जो सपोर्टर्स थे, वह भी मैक्सिमिलियन रॉबेस्पियर के इस रूल से नाखुश थे जो मैक्सिमिलियन रॉबेस्पियर के द्वारा नए रूल्स बनाए गए थे, क्योंकि नए रूल्स में जो है वो कुछ ज़्यादा ही टफ कानून थे जिन्हें लोग आसानी से फॉलो नहीं कर सकते थे, या फॉलो भी करते तो लोगों को काफ़ी ज़्यादा समस्याएं और परेशानियां जो है वो फेस करनी पड़ती। इसीलिए जो है वो मैक्सिमिलियन रॉबेस्पियर के पीरियड को द रीजन ऑफ टेरर बोला गया। मैक्सिमिलियन रॉबेस्पियर ने कुछ नए रूल्स बनाए थे। उन रूल्स में जो है वो सबसे पहला तो रूल्स यह था कि पीजेंट्स को जो है वो अब अपने अनाज जो है वो ट्रांसपोर्टेशंस के थ्रू शहर में ले जाकर बेचने होंगे और वो उन्हीं प्राइस पे बेचेंगे जो प्राइस government के द्वारा सेट किया जाएगा। ये पहला चेंजेस था। दूसरा यह हुआ कि सबके लिए एक्सपेंसिव फ्लोर यानी आटा खाना जो है वो महंगा जो आटा होता है उसे खाने के लिए मनाही कर दी गई और पूरे देशवासियों के लिए एक ही प्रकार के जो है वो डाइट्स का जो है वो व्यवस्था किया गया, यानी सब एक ही प्रकार के आटे का इस्तेमाल करेंगे। इसके साथ साथ मैक्सिमिलियन रॉबेस्पियर ने बोलचाल की भाषा में चेंजेस ना हो इसके लिए भी उसने जो है वो कुछ कॉमन चीज़ों का इस्तेमाल जो है वो करना शुरू कर दिया, जिसमें मॉन्स्यूर यानी सर, मैडम यानी मैडम, इस तरह के शब्दों का इस्तेमाल जो है वो उसने किया। इससे पता चलता है कि ये जो रूल्स बनाए गए मैक्सिमिलियन रॉबेस्पियर के द्वारा, ये काफ़ी कड़े और अच्छे नहीं थे समाज के लिए, इसीलिए समाज के बहुत सारे लोगों ने मैक्सिमिलियन रॉबेस्पियर से नाराज़ थे। रिजल्ट यह हुआ कि आने वाले कुछ समय में मैक्सिमिलियन रॉबेस्पियर जो है वो सत्ता उसकी चली जाती है और उसके ऊपर भी वही कार्रवाई होती है जो Louis XVI के ऊपर हुई थी। इसे भी पाया जाता है कि इसने जो है वो जनता के साथ विश्वासघात किया है, जनता को काफ़ी ज़्यादा कठिनाइयाँ समस्याएं दिया है और फाइनली रिजल्ट ऐसा होता है कि जुलाई 1794 में इसे भी अरेस्ट करके जो है वो गिलोटिन कर दिया जाता है, यानी इसे भी उसी तरह की डिवाइस से लटका दिया जाता है जिससे इसकी मृत्यु हो जाती है।